होशे अध्याय एक से चौदह। अध्याय एक। एक यहूदा के राजा उज्जियाह, योताम, आहाज और हिजकिय्याह के दिनों में और इस्राएल के राजा योआश के पुत्र यारोबाम के दिनों में यहोवा का वचन बेरी के पुत्र होशे के पास पहुँचा। होशे की पत्नी और बच्चे। दो जब यहोवा ने होशे के द्वारा पहले पहल बातें की, तब उसने होशे से यह कहा, जाकर एक वेश्या को अपनी पत्नी बना ले और उसके कुकर्म के बच्चों को अपने बच्चे कर ले, क्योंकि यह देश यहोवा के पीछे चलना छोड़कर वेश्या का सा बहुत काम करता है। तीन अतः उसने जाकर दिबलेम की बेटी गोमेर को अपनी पत्नी कर लिया, और वह उससे गर्भवती हुई और उसके एक पुत्र उत्पन्न हुआ। चार तब यहोवा ने उससे कहा, उसका नाम यिज्रेल रख, क्योंकि थोड़े ही काल में मैं येहू के घराने को यिज्रेल की हत्या का दंड दूँगा, और मैं इस्राएल के घराने के राज्य का अंत कर दूँगा। पाँच उस समय मैं यिज्रेल की तराई में इस्राएल के धनुष को तोड़ डालूँगा। छह वह स्त्री फिर गर्भवती हुई और उसके एक बेटी उत्पन्न हुई। तब यहोवा ने होशे से कहा, उसका नाम लोरुहामा रख, क्योंकि मैं इस्राएल के घराने पर फिर कभी दया करके उनका अपराध किसी प्रकार से क्षमा न करूँगा। सात परंतु यहूदा के घराने पर मैं दया करूँगा और उनका उद्धार करूँगा, उनका उद्धार मैं धनुष या तलवार या युद्ध या घोड़ों या सवारों के द्वारा नहीं, परंतु उनके परमेश्वर यहोवा के द्वारा करूँगा। आठ जब उस स्त्री ने लोरुहामा का दूध छुड़ाया, तब वह गर्भवती हुई और उससे एक पुत्र उत्पन्न हुआ। नौ तब यहोवा ने कहा, इसका नाम लोअम्मी रख, क्योंकि तुम लोग मेरी प्रजा नहीं हो, और न मैं तुम्हारा परमेश्वर रहूँगा। इस्राएल की पुनर्स्थापना। दस तो भी इस्राएलियों की गिनती समुद्र की बालू की सी हो जाएगी, जिनका मापना गिनना अनहोना है, और जिस स्थान में उनसे यह कहा जाता था, तुम मेरी प्रजा नहीं हो, उसी स्थान में वे जीवित परमेश्वर के पुत्र कहलाएँगे। ग्यारह तब यहूदी और इजरायली दोनों इकट्ठे हो अपना एक प्रधान ठहराकर देश से चले आएँगे, क्योंकि यिज्रेल का दिन प्रसिद्ध होगा। अध्याय दो। एक इसलिए तुम लोग अपने भाइयों से अम्मी और अपनी बहनों से रुहामा कहो। विश्वासघाती गोमेर, विश्वासघाती इसराइल। दो अपनी माता से विवाद करो, विवाद क्योंकि वह मेरी स्त्री नहीं और न मैं उसका पति हूँ। वह अपने मुँह पर से अपने छिनालपन को और अपनी छातियों के बीच से व्यभिचारों को अलग करे। तीन नहीं तो मैं उसके वस्त्र उतारकर उसको जन्म के दिन के समान नंगी कर दूँगा और उसको मरुस्थल के समान और मरुभूमि सरीखी बनाऊँगा और उसे प्यास से मार डालूँगा। चार उसके बच्चों पर भी मैं कुछ दया न करूँगा, क्योंकि वे कुकर्म के लड़के हैं।
पाँच उनकी माता ने छिनाला किया है, जिसके गर्भ में वे पढ़े, उसने लज्जा के योग्य काम किया है। उसने कहा, मेरे यार जो मुझे रोटी पानी, ऊन, सन, तेल और मद्य देते हैं, मैं उन्हीं के पीछे चलूँगी। छह इसलिए देखो, मैं उसके मार्ग को कांटों से घेरूँगा और ऐसा बाड़ा खड़ा करूँगा कि वह राह न पा सकेगी। सात वह अपने यारों के पीछे चलने से भी उन्हें न पाएगी और उन्हें ढूँढने से भी न पाएगी। तब वह कहेगी, मैं अपने पहले पति के पास लौट जाऊँगी, क्योंकि मेरी पहली दशा इस समय की दशा से अच्छी थी। आठ वह यह नहीं जानती थी कि अन्न, नया दाखमधु और तेल में ही उसे देता था, और उसके लिए वह चांदी सोना जिसको वे बाल देवता के काम में ले आते हैं, मैं ही बढ़ाता था। नौ इस कारण मैं अन्न की ऋतु में अपने अन्न को और नए दाखमधु के होने के समय में अपने नए दाखमधु को हर लूँगा, और अपना ऊन और सन भी जिनसे वह अपना तन ढांपती है, मैं छीन लूँगा। दस अब मैं उसके यारों के सामने उसके तन को उघाड़ूँगा, और मेरे हाथ से कोई उसे छुड़ा न सकेगा। ग्यारह मैं उसके पर्व, नए चाँद और विश्राम दिन आदि सब नियत समयों के उत्सवों का अंत कर दूँगा। बारह मैं उसकी दाखलताओं और अंजीर के वृक्षों को, जिनके विषय वह कहती है कि यह मेरे छिनाले की प्राप्ति है जिसे मेरे यारों ने मुझे दी है, उन्हें ऐसा उजाड़ूँगा कि वे जंगल से हो जाएँगे और वन पशु उन्हें चर डालेंगे। तेरह वे दिन जिनमें वह बाल देवताओं के लिए धूप जलाती और नथ और हार पहने अपने यारों के पीछे जाती और मुझको भूले रहती थी, उन दिनों का दंड मैं उसे दूँगा, यहोवा की यही वाणी है। अपने लोगों के लिए परमेश्वर का प्रेम। चौदह इसलिए देखो, मैं उसे मोहित करके जंगल में ले जाऊँगा और वहाँ उससे शांति की बातें कहूँगा। पंद्रह वहीं मैं उसको दाख की बारियाँ दूँगा और आकोर की तराई को आशा का द्वार कर दूँगा और वहाँ वह मुझसे ऐसी बातें कहेगी जैसी अपनी जवानी के दिनों में अर्थात मिस्र देश से चले आने के समय कहती थी। सोलह यहोवा की यह वाणी है कि उस समय तू मुझे ईशी कहेगी और फिर बाली न कहेगी। सत्रह क्योंकि भविष्य में मैं उसे बाल देवताओं के नाम न लेने दूँगा और न उनके नाम फिर स्मरण में रहेंगे। अठारह उस समय मैं उनके लिए वन पशुओं और आकाश के पक्षियों और भूमि पर के रेंगने वाले जंतुओं के साथ वाचा बांधूँगा और धनुष और तलवार तोड़कर युद्ध को उनके देश से दूर कर दूँगा और ऐसा करूँगा कि वे लोग निडर सोया करेंगे। उन्नीस में सदा के लिए तुझे अपनी स्त्री करने की प्रतिज्ञा करूँगा और यह प्रतिज्ञा धर्म और न्याय और करुणा और दया के साथ करूँगा। बीस यह सच्चाई के साथ की जाएगी और तू यहोवा को जान लेगी। इक्कीस यहोवा की यह वाणी है कि उस समय मैं आकाश की सुनकर उसको उत्तर दूँगा और वह पृथ्वी की सुनकर उसे उत्तर देगा। बाईस और पृथ्वी अन्न, नए दाखमधु और ताजे तेल की सुनकर उनको उत्तर देगी और वे यिज्रेल को उत्तर देंगे। तेईस मैं अपने लिए उसे देश में बोऊँगा और लोरुहामा पर दया करूँगा और लोअम्मी से कहूँगा, तू मेरी प्रजा है, और वह कहेगा, हे मेरे परमेश्वर।
अध्याय तीन। होशे और विश्वासघाती स्त्री। एक फिर यहोवा ने मुझसे कहा, अब जाकर एक ऐसी स्त्री से प्रीति कर, जो व्यभिचारिणी होने पर भी अपने प्रिय की प्यारी हो, क्योंकि उसी भांति यद्यपि इजरायली पराये देवताओं की ओर फिरे और दाख की टिकियों से प्रीति रखते हैं, तो भी यहोवा उनसे प्रीति रखता है। दो तब मैंने एक स्त्री को चांदी के पंद्रह टुकड़े और डेढ़ होमेर जौ देकर मोल लिया। तीन मैंने उससे कहा, तू बहुत दिन तक मेरे लिए बैठी रहना, और न तो छिनाला करना, और न किसी पुरुष की स्त्री हो जाना, और मैं भी तेरे लिए ऐसा ही रहूँगा। चार क्योंकि इजरायली बहुत दिन तक बिना राजा, बिना हाकिम, बिना यज्ञ, बिना लाठ और बिना एपोद या गृहदेवताओं के बैठे रहेंगे। पाँच उसके बाद वे अपने परमेश्वर यहोवा और अपने राजा दाऊद को फिर ढूँढने लगेंगे, और अंत के दिनों में यहोवा के पास और उसकी उत्तम वस्तुओं के लिए थरथराते हुए आएँगे। अध्याय चार। परमेश्वर का इसराइल पर आरोप। एक हे इसराइलियों, यहोवा का वचन सुनो, इस देश के निवासियों के साथ यहोवा का मुकद्दमा है। इस देश में न तो कुछ सच्चाई है, न कुछ करुणा और न कुछ परमेश्वर का ज्ञान ही है। दो यहाँ शाप देने, झूठ बोलने, वध करने, चुराने और व्यभिचार करने को छोड़ कुछ नहीं होता। वे व्यवस्था की सीमा को लांघ कर कुकर्म करते हैं और खून ही खून होता रहता है। तीन इस कारण यह देश विलाप करेगा और मैदान के जीव जंतुओं और आकाश के पक्षियों समेत उसके सब निवासी कुम्हला जाएँगे और समुद्र की मछलियां भी नष्ट हो जाएंगी। परमेश्वर का याजकों पर आरोप। चार देखो, कोई वाद विवाद न करे, न कोई उलाहना दे, क्योंकि तेरे लोग तो याजकों से वाद विवाद करने वालों के समान हैं। पांच तू दिन दोपहरी ठोकर खाएगा और रात को भविष्यद्वक्ता भी तेरे साथ ठोकर खाएगा, और मैं तेरी माता का नाश करूंगा। छह मेरे ज्ञान के न होने से मेरी प्रजा नष्ट हो गई, तूने मेरे ज्ञान को तुच्छ जाना है, इसलिए मैं तुझे अपना याजक रहने के अयोग्य ठहराऊंगा। इसलिए कि तूने अपने परमेश्वर की व्यवस्था को तज दिया है, मैं भी तेरे बाल बच्चों को छोड़ दूंगा। सात जैसे वे बढ़ते गए, वैसे ही वे मेरे विरुद्ध पाप करते गए, मैं उनके वैभव के बदले उनका अनादर करूंगा। आठवें मेरी प्रजा के पापबलियों को खाते हैं और प्रजा के पापी होने की लालसा करते हैं। नौ इसलिए जो प्रजा की दशा होगी, वही याजक की भी होगी, मैं उनके चालचलन का दंड दूंगा और उनके कामों के अनुकूल उन्हें बदला दूंगा। दस वे खाएंगे तो सही, परंतु तृप्त न होंगे, और वेश्यागमन तो करेंगे, परंतु न बढ़ेंगे, क्योंकि उन्होंने यहोवा की ओर मन लगाना छोड़ दिया है।
परमेश्वर द्वारा मूर्ति पूजा की भर्त्सना। ग्यारह वेश्यागमन और दाखमधु और ताज़ा दाखमधु, ये तीनों बुद्धि को भ्रष्ट करते हैं। बारह मेरी प्रजा के लोग काठ के पुतले से प्रश्न करते हैं और उनकी छड़ी उनको भविष्य बताती है। क्योंकि छिनाला कराने वाली आत्मा ने उन्हें बहकाया है और वे अपने परमेश्वर की अधीनता छोड़कर छिनाला करते हैं। तेरह बांज, चिनार और छोटे बांज वृक्षों की छाया अच्छी होती है, इसलिए वे उनके नीचे और पहाड़ों की चोटियों पर यज्ञ करते और टीलों पर धूप जलाते हैं। इस कारण तुम्हारी बेटियां छिनाल और तुम्हारी बहुएं व्यभिचारिणी हो गई हैं। चौदह जब तुम्हारी बेटियां छिनाला और तुम्हारी बहुएं व्यभिचार करें, तब मैं उनको दंड न दूंगा, क्योंकि पुरुष आप ही वेश्याओं के साथ एकांत में जाते और देवदासियों के साथी होकर यज्ञ करते हैं, और जो लोग समझ नहीं रखते वे नष्ट हो जाएंगे। पंद्रह हे इस्राएल, यद्यपि तू छिनाला करता है, तो भी यहूदा दोषी न बने। गिलगाल को न आओ और न बेतावेन को चढ़ जाओ, और यहोवा के जीवन की सौगंध कहकर शपथ न खाओ। सोलह क्योंकि इस्राएल ने हठीली कलों के समान हठ किया है, क्या अब यहोवा उन्हें भेड़ के बच्चे के समान लंबे चौड़े मैदान में चराएगा? सत्रह एप्रैम मूरतों का संगी हो गया है, इसलिए उसको रहने दे। अठारह वे जब दाखमधु पी चुकते हैं तब वेश्यागमन में लग जाते हैं, उनके प्रधान लोग निरादर होने से अधिक प्रीति रखते हैं। उन्नीस आंधी उनको अपने पंखों में बांधकर उड़ा ले जाएगी, और उनके बलिदानों के कारण उनकी आशा टूट जाएगी। अध्याय पाँच। एक हे याजको, यह बात सुनो। हे इस्राएल के सारे घराने, ध्यान देकर सुनो। हे राजा के घराने, तुम भी कान लगाओ, क्योंकि तुम्हारा न्याय किया जाएगा, क्योंकि तुम मिस्पा में फंदा और ताबोर पर लगाया हुआ जाल बन गए हो। दो उन बिगड़े हुओं ने घोर हत्या की है, इसलिए मैं उन सबों को ताड़ना दूंगा। तीन मैं एप्रैम का भेद जानता हूँ, और इस्राएल की दशा मुझसे छिपी नहीं है। हे एप्रैम, तूने छिनाला किया और इस्राएल अशुद्ध हुआ है। मूर्ति पूजा के विरुद्ध होशे की चेतावनी। चार उनके काम उन्हें अपने परमेश्वर की ओर फिरने नहीं देते, क्योंकि छिनाला करने वाली आत्मा उनमें रहती है और वे यहोवा को नहीं जानते हैं। पांच इस्राएल का गर्व उसी के विरुद्ध साक्षी देता है, और इस्राएल और एप्रैम अपने अधर्म के कारण ठोकर खाएंगे, और यहूदा भी उनके संग ठोकर खाएगा। छह वे अपनी भेड़ बकरियां और गाय बैल लेकर यहोवा को ढूंढने चलेंगे, परंतु वह उनको न मिलेगा, क्योंकि वह उनसे दूर हो गया है। सात वे व्यभिचार के लड़के जने हैं, इससे उन्होंने यहोवा का विश्वासघात किया है। इस कारण अब चांद उनका और उनके भागों के नाश का कारण होगा।
इसराइल और यहूदा के बीच युद्ध। आठ गिबा में नरसिंगा और रामा में तुरही फूंको। बेतावेन में ललकार कर कहो, हे बिन्यामीन, अपने पीछे देख। नौ न्याय के दिन में एप्रैम उजाड़ हो जाएगा, जिस बात का होना निश्चित है, मैंने उसी का संदेश इसराइल के सब गोत्रों को दिया है। दस यहूदा के हाकिम उनके समान हुए हैं जो सीमा बढ़ा लेते हैं, मैं उन पर अपनी जलजलाहट जल के समान उंडेलूंगा। ग्यारह एप्रैम पर अंधेर किया गया है, वह मुकदमा हार गया है, क्योंकि वह जी लगाकर उस आज्ञा पर चला। बारह इसलिए मैं एप्रैम के लिए कीड़े के समान और यहूदा के घराने के लिए सराहट के समान हूँगा। तेरह जब एप्रैम ने अपना रोग और यहूदा ने अपना घाव देखा, तब एप्रैम अश्शूर के पास गया और यारेब राजा को कहला भेजा। परंतु न वह तुम्हें चंगा कर सकता और न तुम्हारा घाव अच्छा कर सकता है। चौदह क्योंकि मैं एप्रैम के लिए सिंह और यहूदा के घराने के लिए जवान सिंह बनूंगा। मैं आप ही उन्हें फाड़कर ले जाऊंगा, जब मैं उठा ले जाऊंगा, तब मेरे पंजे से कोई न छुड़ा सकेगा। पंद्रह जब तक वे अपने को अपराधी मानकर मेरे दर्शन के खोजी न होंगे तब तक मैं अपने स्थान को न लौटूंगा, और जब वे संकट में पड़ेंगे, तब जी लगाकर मुझे ढूंढने लगेंगे। अध्याय छः। पश्चाताप करने का दिखावा। एक चलो हम यहोवा की ओर फिरें, क्योंकि उसी ने फाड़ा और वही चंगा भी करेगा, उसी ने मारा और वही हमारे घावों पर पट्टी बांधेगा। दो दो दिन के बाद वह हमको जिलाएगा और तीसरे दिन वह हमको उठाकर खड़ा करेगा, तब हम उसके सम्मुख जीवित रहेंगे। तीन आओ हम ज्ञान ढूंढें, वरन यहोवा का ज्ञान प्राप्त करने के लिए यत्न भी करें, क्योंकि यहोवा का प्रकट होना भोर का सा निश्चित है। वह वर्षा के समान हमारे ऊपर आएगा, वरन बरसात के अंत की वर्षा के समान जिससे भूमि सिंचती है। चार हे एप्रैम, मैं तुझसे क्या करूं? हे यहूदा, मैं तुझसे क्या करूं? तुम्हारा स्नेह तो भोर के मेघ के समान और सवेरे उड़ जाने वाली उसके समान है। पांच इस कारण मैंने भविष्यद्वक्ताओं के द्वारा मानो उन पर कुल्हाड़ी चलाकर उन्हें काट डाला और अपने वचनों से उनको घात किया, और मेरा न्याय प्रकाश के समान चमकता है। छह क्योंकि मैं बलिदान से नहीं, स्थिर प्रेम ही से प्रसन्न होता हूँ, और होमबलियों से अधिक यह चाहता हूँ कि लोग परमेश्वर का ज्ञान रखें। सात परंतु उन लोगों ने आदम के समान वाचा को तोड़ दिया, उन्होंने वहां मुझसे विश्वासघात किया है। आठ गिलाद नामक गढ़ी तो अनर्थकारियों से भरी है, वह खून से भरी हुई है। नौ जैसे डाकुओं के दल किसी की घात में बैठते हैं, वैसे ही याजकों का दल शकेम के मार्ग में वध करता है, वरन उन्होंने महापाप भी किया है। दस इसराइल के घराने में मैंने रोए खड़े होने का कारण देखा है, उसमें एप्रैम का छिनाला और इसराइल की अशुद्धता पाई जाती है। ग्यारह हे यहूदा, जब मैं अपनी प्रजा को बंधुआई से लौटा ले आऊंगा, उस समय के लिए तेरे निमित्त भी बदला ठहराया हुआ है।
अध्याय सात। एक जब मैं इसराइल को चंगा करता हूँ तब एप्रैम का अधर्म और शोमरोन की बुराइयाँ प्रकट हो जाती हैं। वे छल से काम करते हैं, चोर भीतर घुसता और डाकुओं का दल बाहर छीन लेता है। दो तो भी वे नहीं सोचते कि यहोवा हमारी सारी बुराई को स्मरण रखता है। इसलिए अब वे अपने कामों के जाल में फंसेंगे, क्योंकि उनके कार्य मेरी दृष्टि में बने हैं। राजमहल में विद्रोह की गोष्ठी। तीन वे राजा को बुराई करने से और हाकिमों को झूठ बोलने से आनंदित करते हैं। चार वे सब के सब व्यभिचारी हैं, वे उस तंदूर के समान हैं जिसको पकाने वाला गर्म करता है, पर जब तक आटा गूंधा नहीं जाता और खमीर से फूल नहीं चुकता, तब तक वह आग को नहीं उसकाता। पाँच हमारे राजा के जन्मदिन में हाकिम दाखमधु पीकर चूर हुए, उसने ठट्ठा करने वालों से अपना हाथ मिलाया। छह जब तक वे घात लगाए रहते हैं, तब तक वे अपना मन तंदूर के समान तैयार किए रहते हैं, उनका पकाने वाला रात भर सोता रहता है, वह भोर को तंदूर की धधकती लौ के समान लाल हो जाता है। सात वे सब के सब तंदूर के समान धधकते और अपने न्यायियों को भस्म करते हैं। उनके सब राजा मारे गए हैं और उनमें से कोई मेरी दोहाई नहीं देता है। इसराइल और अन्य जातियाँ। आठ एप्रैम देश देश के लोगों से मिला जुला रहता है, एप्रैम ऐसी चपाती ठहरा है जो उल्टी न गई हो। नौ परदेशियों ने उसका बल तोड़ डाला, परंतु वह इसे नहीं जानता, उसके सिर में कहीं कहीं पके बाल हैं, परंतु वह इसे भी नहीं जानता। दस इसराइल का गर्व उसी के विरुद्ध साक्षी देता है, इन सब बातों के रहते हुए भी वे अपने परमेश्वर यहोवा की ओर नहीं फिरे और न उसको ढूंढा है। ग्यारह एप्रैम एक भोली पंडुकी के समान हो गया है जिसके कुछ बुद्धि नहीं, वे मिस्रियों की दुहाई देते और अश्शूर को चले जाते हैं। बारह जब वे जाएं तब उनके ऊपर मैं अपना जाल फैलाऊंगा, मैं उन्हें ऐसा खींच लूंगा जैसे आकाश के पक्षी खींचे जाते हैं, मैं उनको ऐसी ताड़ना दूंगा जैसी उनकी मंडली सुन चुकी है। तेरह उन पर हाय, क्योंकि वे मेरे पास से भटक गए। उनका सत्यानाश हो, क्योंकि उन्होंने मुझसे बलवा किया है। मैं तो उन्हें छुड़ाता रहा, परंतु वे मुझसे झूठ बोलते आए हैं। चौदह वे मन से मेरी दुहाई नहीं देते, परंतु अपने बिछौने पर पड़े हुए हाय हाय करते हैं। वे अन्न और नए दाखमधु पाने के लिए भीड़ लगाते और मुझसे बलवा करते हैं। पंद्रह मैं उनको शिक्षा देता रहा और उनकी भुजाओं को बलवंत करता आया हूँ, तो भी वे मेरे विरुद्ध बुरी कल्पना करते हैं। सोलह वे फिरते तो हैं, परंतु परमप्रधान की ओर नहीं, वे धोखा देने वाले धनुष के समान हैं, इसलिए उनके हाकिम अपनी क्रोध भरी बातों के कारण तलवार से मारे जाएंगे। मिस्र देश में उनके ठट्ठों में उड़ाए जाने का यही कारण होगा।
अध्याय आठ। मूर्ति पूजा के लिए इसराइल की भर्त्सना। एक अपने मुंह में नरसिंगा लगा। वह उकाब के समान यहोवा के घर पर झपटेगा, क्योंकि मेरे घर के लोगों ने मेरी वाचा तोड़ी और मेरी व्यवस्था का उल्लंघन किया है। दो वे मुझसे पुकार कर कहेंगे, हे हमारे परमेश्वर, हम इजरायली लोग तुझे जानते हैं। तीन परंतु इसराइल ने भलाई को मन से उतार दिया है, शत्रु उसके पीछे पड़ेगा। चार वे राजाओं को ठहराते रहे, परंतु मेरी इच्छा से नहीं। वे हाकिमों को भी ठहराते रहे, परंतु मेरे अनजाने में। उन्होंने अपना सोना चांदी लेकर मूर्तें बना लीं जिससे वे ही नष्ट हो जाएं। पाँच हे शोमरोन, उसने तेरे बछड़े को मन से उतार दिया है, मेरा क्रोध उन पर भड़का है। वे निर्दोष होने में कब तक विलंब करेंगे। छह यह इसराइल से हुआ है। एक कारीगर ने उसे बनाया, वह परमेश्वर नहीं है। इस कारण शोमरोन का वह बछड़ा टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। सात वे वायु बोते हैं और वे बवंडर लवेंगे। उनके लिए कुछ खेत रहेगा नहीं, न उनकी उपज से कुछ आटा होगा, और यदि हो भी तो परदेशी उसको खा डालेंगे। आठ इसराइल निगला गया, अब वे अन्य जातियों में ऐसे निकम्मे ठहरे जैसे तुच्छ बर्तन ठहरता है। नौ क्योंकि वे अश्शूर को ऐसे चले गए जैसा जंगली गधा झुंड से बिछुड़ के रहता है, एप्रैम ने यारों को मजदूरी पर रखा है। दस यद्यपि वे अन्य जातियों में से मजदूर बनाकर रखें, तो भी मैं उनको इकट्ठा करूंगा। वे हाकिमों और राजा के बोझ के कारण घटने लगेंगे। ग्यारह एप्रैम ने पाप करने को बहुत सी वेदियां बनाई हैं, वे ही वेदियां उसके पापी ठहरने का कारण भी ठहरी। बारह मैं तो उनके लिए अपनी व्यवस्था की लाखों बातें लिखता आया हूँ, परंतु वे उन्हें पराया समझते हैं। तेरह वे मेरे लिए बलिदान तो करते हैं और पशु बलि भी करते हैं, परंतु उसका फल मांस ही है, वे आप ही उसे खाते हैं, परंतु यहोवा उनसे प्रसन्न नहीं होता। अब वह उनके अधर्म की सुधि लेकर उनके पाप का दंड देगा, वे मिस्र में लौट जाएंगे। चौदह क्योंकि इसराइल ने अपने कर्ता को भुलाकर महल बनाए और यहूदा ने बहुत से गढ़वाले नगरों को बसाया है, परंतु मैं उनके नगरों में आग लगाऊंगा और उससे उनके गढ़ भस्म हो जाएंगे। अध्याय नौ। इसराइल को दंड की घोषणा। एक हे इसराइल, तू देश देश के लोगों के समान आनंद में मगन मत हो, क्योंकि तू अपने परमेश्वर को छोड़कर वेश्या बनी। तूने अन्न के हर एक खलिहान पर छिनाले की कमाई आनंद से ली है। दो वे न तो खलिहान के अन्न से तृप्त होंगे और न कुंड के दाखमधु से, और नए दाखमधु के घटने से वे धोखा खाएंगे। तीन वे यहोवा के देश में रहने न पाएंगे, परंतु एप्रैम मिस्र में लौट जाएगा और वे अश्शूर में अशुद्ध वस्तुएं खाएंगे। चार वे यहोवा के लिए दाखमधु का अर्घ न देंगे और न उनके बलिदान उसको भाएंगे।
उनकी रोटी शोक करने वालों का सा भोजन ठहरेगी, जितने उसे खाएँगे सब अशुद्ध हो जाएँगे, क्योंकि उनकी भोजन वस्तु उनकी भूख बुझाने ही के लिए होगी, वह यहोवा के भवन में न आ सकेगी। पाँच नियत समय के पर्व और यहोवा के उत्सव के दिन तुम क्या करोगे? छह देखो, वे नष्ट होने के डर के मारे चले गए, परंतु वहाँ मर जाएँगे और मिस्री उनके शव इकट्ठा करेंगे, और मोब के निवासी उनको मिट्टी देंगे। उनकी मनभावनी चांदी की वस्तुएँ बिच्छू पेड़ों के बीच में पड़ेंगी, और उनके तंबुओं में झड़बेरी उगेगी। सात दंड के दिन आए हैं, बदला लेने के दिन आए हैं, और इसराइल यह जान लेगा। उनके बहुत से अधर्म और बड़े द्वेष के कारण भविष्यद्वक्ता तुम मूर्ख, और जिस पुरुष पर आत्मा उतरता है, वह बावला ठहरेगा। आठ एप्रैम मेरे परमेश्वर की ओर से पहरुआ है, भविष्यद्वक्ता सब मार्गों में बहेलिए का फंदा है, और वह अपने परमेश्वर के घर में बैरी हुआ है। नौवे गिबा के दिनों की भांति अत्यंत बिगड़े हैं, इसलिए वह उनके अधर्म की सुधि लेकर उनके पाप का दंड देगा। इसराइल का पाप और उसका प्रतिफल। दस मैंने इसराइल को ऐसा पाया जैसे कोई जंगल में दाख पाए, और तुम्हारे पुरखाओं पर ऐसे दृष्टि की जैसे अंजीर के पहले फलों पर दृष्टि की जाती है। परंतु उन्होंने पो के बाल के पास जाकर अपने को लज्जा का कारण होने के लिए अर्पण कर दिया, और जिस पर मोहित हो गए थे, वे उसी के समान घिनौने हो गए। ग्यारह एप्रैम का वैभव पक्षी के समान उड़ जाएगा, न तो किसी का जन्म होगा, न किसी को गर्भ रहेगा, और न कोई स्त्री गर्भवती होगी। बारह चाहे वे अपने बाल बच्चों का पालन पोषण कर बड़े भी करें, तो भी मैं उन्हें यहाँ तक निर्वंश करूँगा कि कोई भी न बचेगा। जब मैं उनसे दूर हो जाऊँगा, तब उन पर हाय। तेरह जैसा मैंने सोर को देखा, वैसा एप्रैम को भी मनभावने स्थान में बसा हुआ देखा, तो भी उसे अपने बच्चों को घातक के सामने ले जाना पड़ेगा। चौदह हे यहोवा, उनको दंड दे। तू क्या देगा? यह है कि उनकी स्त्रियों के गर्भ गिर जाएँ और स्तन सूखे रहें। इसराइल का न्याय। पंद्रह उनकी सारी बुराई गिलगाल में है, वहीं मैंने उनसे घृणा की। उनके बुरे कामों के कारण मैं उनको अपने घर से निकाल दूँगा। उनसे फिर प्रीति न रखूँगा, क्योंकि उनके सब हाकिम बलवा करने वाले हैं। सोलह एप्रैम मारा हुआ है, उनकी जड़ सूख गई, उनमें फल न लगेगा। चाहे उनकी स्त्रियाँ बच्चे भी जने तो भी मैं उनके जन्मे हुए दुलारों को मार डालूँगा। इसराइल के विषय नबी की चेतावनी। सत्रह मेरा परमेश्वर उनको निकम्मा ठहराएगा, क्योंकि उन्होंने उसकी नहीं सुनी। वे जाति जाति के बीच मारे मारे फिरेंगे। अध्याय दस।
एक इस्राएल एक लहलहाती हुई दाखलता सी है, जिसमें बहुत से फल भी लगे, परंतु ज्यों-ज्यों उसके फल बढ़े, त्यों-त्यों उसने अधिक वेदियां बनाईं, जैसे जैसे उसकी भूमि सुधरी, वैसे ही वे सुंदर लाटें बनाते गए। दो उनका मन बटा हुआ है, अब वे दोषी ठहरेंगे। वह उनकी वेदियों को तोड़ डालेगा और उनकी लाटों को टुकड़े टुकड़े करेगा। तीन अब वे कहेंगे, हमारे कोई राजा नहीं है, क्योंकि हमने यहोवा का भय नहीं माना, इसलिए राजा हमारा क्या कर सकता है। चार वे बातें बनाते और झूठी शपथ खाकर वाचा बांधते हैं, इस कारण खेत की रेघारियों में धतूरे के समान दंड फूले फलेगा। पांच सामरिया के निवासी बेतावेन के बछड़े के लिए डरते रहेंगे, और उसके लोग उसके लिए विलाप करेंगे, और उसके पुजारी जो उसके कारण मगन होते थे उसके प्रताप के लिए इस कारण विलाप करेंगे क्योंकि वह उनमें से उठ गया है। छह वह यारेब राजा की भेंट ठहरने के लिए अश्शूर देश में पहुंचाया जाएगा। एप्रैम लज्जित होगा और इसराइल भी अपनी युक्ति से लजाएगा। सात सामरिया अपने राजा समेत जल के बुलबुले के समान मिट जाएगा। आठ आवेन के ऊंचे स्थान जो इसराइल का पाप हैं, वे नष्ट होंगे। उनकी वेदियों पर झड़बेरी, पेड़ और ऊँटकटारे उगेंगे, और उस समय लोग पहाड़ों से कहने लगेंगे, हमको छिपा लो, और टीलों से कि हम पर गिर पड़ो। परमेश्वर द्वारा इसराइल पर दंड की घोषणा। नौ हे इसराइल, तू गिबा के दिनों से पाप करता आया है, वे उसी में बने रहें, क्या वे गिबा में कुटिल मनुष्यों के संग लड़ाई में न फंसें। दस जब मेरी इच्छा होगी तब मैं उन्हें ताड़ना दूंगा, और देश देश के लोग उनके विरुद्ध इकट्ठे हो जाएंगे, क्योंकि वे अपने दोनों अधर्मों में फंसे हुए हैं। ग्यारह एप्रैम सीखी हुई बछिया है, जो अन्न दावने से प्रसन्न होती है, परंतु मैंने उसकी सुंदर गर्दन पर जुआ रखा है। मैं एप्रैम पर सवार चढ़ाऊंगा, यहूदा हल और याकूब हेंगा खींचेगा। बारह अपने लिए धर्म का बीज बो, तब करुणा के अनुसार खेत काटने पाओगे, अपनी पड़ती भूमि को जोतो, देखो, अभी यहोवा के पीछे हो लेने का समय है, कि वह आए और तुम्हारे ऊपर उद्धार बरसाए। तेरह तुमने दुष्टता के लिए हल जोता और अन्याय का खेत काटा है, और तुमने धोखे का फल खाया है। यह इसलिए हुआ क्योंकि तुमने अपने कुव्यवहार पर और अपने बहुत से वीरों पर भरोसा रखा था। चौदह इस कारण तुम्हारे लोगों में हुल्लड़ उठेगा, और तुम्हारे सब गढ़ ऐसे नष्ट किए जाएंगे जैसा बेतरबेल नगर युद्ध के समय शलमन के द्वारा नष्ट किया गया, उस समय माताएं अपने बच्चों समेत पटक दी गई थीं। पंद्रह तुम्हारी अत्यंत बुराई के कारण बेतल से भी इसी प्रकार का व्यवहार किया जाएगा। भोर होते ही इसराइल का राजा पूरी रीति से मिट जाएगा। अध्याय ग्यारह। विद्रोही इसराइल के प्रति परमेश्वर का प्रेम। एक जब इसराइल बालक था, तब मैंने उससे प्रेम किया और अपने पुत्र को मिस्र से बुलाया।
दो परंतु जितना वे उनको बुलाते थे, उतना ही वे भागे जाते थे, वे बाल देवताओं के लिए बलिदान करते और खुदी हुई मूरतों के लिए धूप जलाते गए। तीन में ही एप्रैम को पांव पांव चलाता था और उनको गोद में लिए फिरता था, परंतु वे न जानते थे कि उनका चंगा करने वाला मैं हूँ। चार मैं उनको मनुष्य जानकर प्रेम की डोरी से खींचता था, और जैसा कोई बैल के गले की जोत खोलकर उसके सामने आहार रख दे, वैसा ही मैंने उनसे किया। पांच वह मिस्र देश में लौटने न पाएगा, अश्शूर ही उसका राजा होगा, क्योंकि उसने मेरी ओर फिरने से इनकार कर दिया है। छह तलवार उनके नगरों में चलेगी और उनके बैंडों को पूरा नष्ट करेगी, और यह उनकी युक्तियों के कारण होगा। सात मेरी प्रजा मुझसे फिर जाने में लगी रहती है, यद्यपि वे उनको परमप्रधान की ओर बुलाते हैं, तो भी उनमें से कोई भी मेरी महिमा नहीं करता। आठ हे एप्रैम, मैं तुझे कैसे छोड़ दूं? हे इस्राएल, मैं कैसे तुझे शत्रु के वश में कर दूं? मैं कैसे तुझे अदमा के समान छोड़ दूं और सबोईम के समान कर दूं? मेरा हृदय तो उलट पुलट हो गया, मेरा मन स्नेह के मारे पिघल गया है। नौ मैं अपने क्रोध को भड़कने न दूंगा, और न मैं फिर एप्रैम को नाश करूंगा, क्योंकि मैं मनुष्य नहीं परमेश्वर हूँ, मैं तेरे बीच में रहने वाला पवित्र हूँ, मैं क्रोध करके न आऊंगा। दस वे यहोवा के पीछे पीछे चलेंगे, वह तो सिंह के समान गरजेगा, और तेरे लड़के पश्चिम दिशा से थरथराते हुए आएंगे। ग्यारह वे मिस्र से चिड़ियों के समान और अश्शूर के देश से पंडुकी की भांति थरथराते हुए आएंगे, और मैं उनको उन्हीं के घरों में बसा दूंगा, यहोवा की यही वाणी है। इस्राएल और यहूदा की भर्त्सना। बारह एप्रैम ने मिथ्या से और इस्राएल के घराने ने छल से मुझे घेर रखा है, और यहूदा अब तक पवित्र और विश्वासयोग्य परमेश्वर की ओर चंचल बना रहता है। अध्याय बारह। एक एप्रैम पानी पीटता और पुरवाई का पीछा करता रहता है, वह लगातार झूठ और उत्पात को बढ़ाता रहता है, वे अश्शूर के साथ वाचा बांधते और मिस्र में तेल भेजते हैं। दो यहूदा के साथ भी यहोवा का मुकद्दमा है, और वह याकूब को उसके चालचलन के अनुसार दंड देगा, उसके कामों के अनुसार वह उसको बदला देगा। तीन अपनी माता की कोख ही में उसने अपने भाई को अड़ंगा मारा, और बड़ा होकर वह परमेश्वर के साथ लड़ा। चार वह दूत से लड़ा और जीत भी गया, वह रोया और उससे गिड़गिड़ाकर विनती की। बेतल में वह उसको मिला और वहीं उसने हमसे बातें की। पांच यहोवा, सेनाओं का परमेश्वर, जिसका स्मरण यहोवा नाम से होता है। छह इसलिए तू अपने परमेश्वर की ओर फिर कृपा और न्याय के काम करता रहे, और अपने परमेश्वर की बाट निरंतर जोहता रहे।
सात वह व्यापारी है और उसके हाथ में छल का तराजू है, अंधेर करना ही उसको भाता है। आठ एप्रैम कहता है, मैं धनी हो गया, मैंने संपत्ति प्राप्त की है, मेरे किसी काम में ऐसा अधर्म नहीं पाया गया जिससे पाप लगे। नौ मैं यहोवा, मिस्र देश ही से तेरा परमेश्वर हूँ, मैं फिर तुझे तंबुओं में ऐसा बसाऊंगा जैसा नियत पर्व के दिनों में हुआ करता है। दस मैंने भविष्यद्वक्ताओं के द्वारा बातें की और बार बार दर्शन देता रहा और भविष्यद्वक्ताओं के द्वारा दृष्टांत कहता आया हूँ। ग्यारह क्या गिलाद कुकर्मी नहीं, वे पूरे छली हो गए हैं। गिलगाल में बैल बलि किए जाते हैं, वरन उनकी वेदियां उन ढेरों के समान हैं जो खेत की रेघारियों के पास हों। बारह याकूब अराम के मैदान में भाग गया था, वहां इस्राएल ने एक पत्नी के लिए सेवा की और पत्नी के लिए वह चरवाही करता था। तेरह एक भविष्यद्वक्ता के द्वारा यहोवा इस्राएल को मिस्र से निकाल ले आया और भविष्यद्वक्ता ही के द्वारा उसकी रक्षा हुई। चौदह एप्रैम ने अत्यंत रिस दिलाए है, इसलिए उसका किया हुआ खून उसी के ऊपर बना रहेगा और उसने अपने परमेश्वर के नाम में जो बट्टा लगाया है वह उसी को लौटाया जाएगा। अध्याय तेरह। इस्राएल का अंतिम न्याय। एक जब एप्रैम बोलता था तब लोग कांपते थे और वह इस्राएल में बड़ा था, परंतु जब वह बाल के कारण दोषी हो गया तब वह मर गया। दो अब वे लोग पाप पर पाप बढ़ाते जाते हैं और अपनी बुद्धि से चांदी ढालकर ऐसी मूर्तें बनाते हैं जो कारीगरों ही से बनी। उन्हीं के विषय लोग कहते हैं, जो नरमेध करें वे बछड़ों को चूमें। तीन इस कारण वे भोर के मेघ, तड़के सूख जाने वाली ओस, खलिहान पर से आंधी के मारे उड़ने वाली भूसी या चिमनी से निकलते हुए धुएं के समान होंगे। चार मिस्र देश ही से मैं यहोवा तेरा परमेश्वर हूँ, तू मुझे छोड़ किसी को परमेश्वर करके न जानना, क्योंकि मेरे सिवाय कोई तेरा उद्धार करता नहीं है। पांच मैंने उस समय तुझ पर मन लगाया जब तू जंगल में वरन अत्यंत सूखे देश में था। छह परंतु जब इजरायली चराए जाते थे और वे तृप्त हो गए, तब तृप्त होने पर उनका मन घमंड से भर गया, इस कारण वे मुझको भूल गए। सात इसलिए मैं उनके लिए सिंह सा बना हूँ, मैं चीते के समान उनके मार्ग में घात लगाए रहूंगा। आठ में बच्चे छीनी हुई रीछनी के समान बनकर उनको मिलूंगा और उनके हृदय की झिल्ली को फाड़ूंगा और सिंह के समान उनको वहीं खा डालूंगा, जैसे वन पशु उनको फाड़ डाले। नौ हे इस्राएल, तेरे विनाश का कारण यह है कि तू मेरा अर्थात अपने सहायक का विरोधी है। दस अब तेरा राजा कहाँ रहा कि तेरे सब नगरों में वह तुझे बचाए। तेरे न्याय कहाँ रहे जिनके विषय में तूने कहा था, मेरे लिए राजा और हाकिम ठहरा दे। ग्यारह मैंने क्रोध में आकर तेरे लिए राजा बनाए और फिर जलजलाहट में आकर उनको हटा भी दिया। बारह एप्रैम का अधर्म गठा हुआ है, उसका पाप संचय किया हुआ है। तेरह उसको जचा की सी पीड़ाएं उठेगी, परंतु वह निर्बुद्धि लड़का है जो जन्म लेने में देर करता है।
चौदह मैं उसको अधोलोक के वश से छुड़ा लूँगा और मृत्यु से उसको छुटकारा दूँगा। हे मृत्यु, तेरी मारने की शक्ति कहाँ रही? हे अधोलोक, तेरी नष्ट करने की शक्ति कहाँ रही? मैं फिर कभी नहीं पछताऊँगा। पंद्रह चाहे वह अपने भाइयों से अधिक फूले फले, तो भी पुरवाई उस पर चलेगी, और यहोवा की ओर से मरुस्थल से आएगी, और उसका कुंड सूखेगा, और उसका सोता निर्जल हो जाएगा। उसकी रखी हुई सब मनभावनी वस्तुएँ वह लूट ले जाएगा। सोलह सामरिया दोषी ठहरेगा, क्योंकि उसने अपने परमेश्वर से बलवा किया है। वे तलवार से मारे जाएँगे, उनके बच्चे पटके जाएँगे, और उनकी गर्भवती स्त्रियाँ चीर डाली जाएँगी। अध्याय चौदह। होशे का इसराइल से निवेदन। एक हे इसराइल, अपने परमेश्वर यहोवा के पास लौटा, क्योंकि तूने अपने अधर्म के कारण ठोकर खाई है। दो बातें सीखकर और यहोवा की ओर लौटकर उससे कह, सब अधर्म दूर कर, अनुग्रह से हमको ग्रहण कर, तब हम धन्यवाद रूपी बलि चढ़ाएँगे। तीन अश्शूर हमारा उद्धार न करेगा, हम घोड़ों पर सवार न होंगे, और न हम फिर अपनी बनाई हुई वस्तुओं से कहेंगे, तुम हमारे ईश्वर हो, क्योंकि अनाथ पर तू ही दया करता है। इसराइल के लिए नए जीवन की परमेश्वर की प्रतिज्ञा। चार मैं उनकी भटक जाने की आदत को दूर करूँगा, मैं सेंतमेंत उनसे प्रेम करूँगा, क्योंकि मेरा क्रोध उन पर से उतर गया है। पाँच मैं इसराइल के लिए उसके समान हूँगा, वह सोसन के समान फूले फलेगा और लबानोन के समान जड़ फैलाएगा। छह उसकी जड़ से पौधे फूटकर निकलेंगे, उसकी शोभा जैतून की सी और उसकी सुगंध लबानोन की सी होगी। सात जो उसकी छाया में बैठेंगे, वे अन्न के समान बढ़ेंगे, वे दाखलता के समान फूले फलेंगे और उसकी कीर्ति लबानोन के दाखमधु की सी होगी। आठ एप्रैम कहेगा, मूरतों से अब मेरा और क्या काम? मैं उसकी सुनकर उस पर दृष्टि बनाए रखूँगा। मैं हरे सनोवर सा हूँ, मुझी से तू फल पाया करेगा। निष्कर्ष। नौ जो बुद्धिमान हो वही इन बातों को समझेगा, जो प्रवीण हो वही इन्हें बूझ सकेगा, क्योंकि यहोवा के मार्ग सीधे हैं और धर्मी उनमें चलते रहेंगे, परंतु अपराधी उनमें ठोकर खाकर गिरेंगे।